हेलो एवरीवन, मेरे चैनल terrace gardening work में आप सभी का स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने गोल्डन बैरल के बारे में डिस्कस किया था और आज के वीडियो में हम इस cactus के बारे में बात करेंगे जो है mammillaria zeilmanniana. और इसको और एक नाम से पुकारा जाता है simple में रोज़ pincushion cactus करके। और इसमें देख सकते हैं आप काफ़ी सारे पप्स आए हैं और मैंने पहले भी यहाँ जो भी पप्स आए थे उनको डिस्ट्रीब्यूट किया है, distribute in the sense of यहाँ से निकाल के कहीं और लगाए हैं। मैंने सिर्फ यही नहीं, इसके पहले वाले जो पप्स निकले थे वो भी लगाए थे, छोटे भी कुछ पप्स थे उनको भी लगाया है। और वो अब ये तीन महीने का अपडेट है, अभी तक ये कोई मरे नहीं है, मतलब ज़िंदा है और थोड़ी-थोड़ी इनकी growth हो रही है। तो आज के वीडियो में हम इसके बारे में जानेंगे और आप इसके अगर आपके पास हो तो पप्स कैसे लगा सकते हैं इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। और इसका अगर मैं साइज़ कहूँ की बात करूँ तो जो ये मदर प्लांट है इससे थोड़ा सा ज़्यादा इसका साइज़ होता है, ज़्यादा बड़ा ये साइज़ में नहीं होता। और इसमें जब ये काफ़ी मैच्योर हो जाता है तो जो विंटर टाइम होता है, विंटर टाइम के आसपास के टाइम पे जो इसका ग्रोइंग सीज़न है वहाँ पे ये फ्लावरिंग करता है, जो पिंक कलर के फ्लावर्स ये प्रोड्यूस करता है। बहुत खूबसूरत दिखते हैं, छोटे-छोटे से फ्लावर्स होते हैं, ज़्यादा बड़े नहीं होते, पर ये पूरी तरह से घेर लेता है अपने इस cactus के इन जो आउटर एरिया होता है वहाँ पे। आप, आप यहाँ के स्पाइन देख सकते हैं इसके, इनका शेप ऐसे बाहर की तरफ है। यहाँ पे भी मैंने वैसे ही पप्स लगाए थे जो भी काफ़ी अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। तो और एक बात है, ये मैक्सिमम 12 इंचेस तक ग्रो होता है, ज़्यादा बड़ा नहीं होता। इसमें पिंक, वाइट और येलो कलर के फ्लावर्स आते हैं। हालांकि मेरे पास सिर्फ पिंक कलर के जो फ्लावर्स हैं वो आने वाली वैरायटी अवेलेबल है। और ये जो प्लांट मतलब ये जो cactus है ये ज़्यादा सनी एरिया में सर्वाइव नहीं करता, इसको पार्शियली एक सनलाइट वाला एरिया ज़रूरी होता है।
काफ़ी इसमें वेल ड्रेन soil ज़रूरी होती हैं। अगर मैं इसकी soil इस soil की बात करूँ तो यहाँ पे मैंने रेत जो ईंटों का चूरा होता है वो पत्तियाँ थोड़ी सी अपनी garden soil normal garden soil जो चिकनी मिट्टी हमारे यहाँ अवेलेबल है, वो भी मैंने यहाँ डाली है। ये नॉन टॉक्सिक प्लांट है, इसमें पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, पर इसको ह्यूमिड एनवायरनमेंट की ज़रूरत होती है। इसको एकदम से आप ड्राई प्लेस में ना रखें। इसके अलावा इसकी जो एज होती है वो लगभग दस साल के आसपास ये जीता है। मतलब एक मदर प्लांट अगर यहाँ पे है तो ये दस साल तक जिएगा, बट ये उन दस सालों में काफ़ी सारे पप्स निकल निकालेगा। अभी अगर मैं कैलकुलेट करूँ जितने मेरे पास यहाँ और यहाँ सब मिला के हैं, twenty two twenty one pups मेरे पास अवेलेबल हैं इन एक साल के भीतर। इसमें जो fertilizer है आप अगर डाल ना चाहते हैं तो मैं कहूँगा कोई भी एक ऐसा fertilizer हो जो लिक्विड fertilizer आप डाल सकते हैं, जैसे अनियन आपके यहाँ जो डंठल होते हैं आप फेंक देते हैं, वो आप एक जगह कलेक्ट करें और उन अनियन का जो पानी डाल के जो उनका 24 घंटों में जो रस निकलता है वो आप इनको दे सकते हैं। अगर आप सॉलिड fertilizer की बात करें तो आप इसमें काउडंग भी दे सकते हैं, पत्तियों का खाद भी दे सकते हैं। आपके यहाँ पे जो भी किचन वेस्ट है उससे आप जो खाद बनाए हैं वो भी दे सकते हैं। इसके लिए बहुत ज़्यादा खाद देने की रिक्वायरमेंट नहीं होती, पर ऐसा भी नहीं है कि ये बिना खाद के चल जाएगा। इसको एक healthy growth ज़रूरी होती है हर किसी प्लांट की, वैसे इसकी भी है। इसकी जो मार्केट कॉस्ट है लगभग दो सौ रुपये से शुरू होके हज़ार रुपये तक आते हैं। इसकी सीड्स भी काफ़ी महँगी होती हैं, जैसे गोल्डन बैरल cactus की थी। अब हम इसके जो एक्स्ट्रा पप्स है उनको आप कैसे लगाएंगे उसके बारे में हम जानते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात पप्स हैं और ये काफ़ी जल्दी ग्रो होते हैं। अगर ये पप्स इस cactus के साथ कनेक्टेड रहते हैं तो इनका जो growth है वो ज़्यादा जल्दी होता है। अगर मैं ये पप्स निकाल के कहीं एक कंटेनर में या इस तरह के गमलों में डाल दूँ। तो अब इसके हम पप्स को निकालने वाले हैं। आपको बस ऐसे थोड़ा सा घुमाना है। ये पप्स देख सकते हैं आप किस तरह से निकले हैं।
आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये पप मैं निकाल रहा हूँ। ये काफ़ी डिफ़िकल्ट है क्योंकि ये बहुत आ, पास पास में है, इसको निकालना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा है मेरे को। अगर ये थोड़े से डैमेज भी हो गए निकालते वक्त, फिर भी ज़्यादा चिंता ना करें, ये ग्रो हो जाते हैं। इनके जो स्पाइन है काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, आपको इसे अगर चुभेंगे नहीं अगर आप टच करते हैं तो। तो ये जो पप है वो मैं इस गमले में डालने वाला हूँ। बहुत सिंपली है, आपको बस इस तरह से इसको थोड़ा सा प्रेस करके रखना है, ज़्यादा नहीं। इस गमले में थोड़ी सी नमी वाली मिट्टी या पानी डाल के रखिए आप, बस ज़्यादा अंदर दबाना नहीं है आपको। और जितने मैं अभी पप लगा रहा हूँ इनके भी रूट्स आने के बाद ये एक इंडिपेंडेंट cactus बन जाएंगे, जो कि एक दो साल में काफ़ी बड़े हो जाएंगे। कि इसमें मैच्योर होने के बाद जैसे फ्लावर्स आते हैं वैसे फ्लावर्स इसमें भी आएंगे। आप देख सकते हैं किस कितना मैंने राउंड शेप में इनको लगाया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि थोड़े थोड़े से एक पिंकिश कलर के आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे, वो फ्लावर्स हैं। यहाँ के अभी यहाँ पे फ्लावर्स आना शुरू हो रहे हैं। और आपको एक बात बता दूं, ये जो मैंने इधर के पप्स लगाए थे, अब आपको मैं यहाँ पे कहीं रूटिंग हुई हो एक पप दिखा देता हूँ जहाँ पे मैंने लगाया था। एक पप मैं आपको मैं आपको एक पप दिखा रहा हूँ जहाँ पे मैंने ये लगाया था और जहाँ पे ये रूटिंग अब आ चुकी है।
आप देख सकते हैं यहाँ पे रूट है इसमें आने वाला, काफ़ी छोटा सा ही रूट है पर ये इसमें आ चुका है। ऐसे ही जो बाकी पप्स हैं उनमें भी रूट्स आ रहे हैं। तो आप देख सकते हैं इस cactus में ये रूट्स आ चुके हैं और ये जो मैंने छोटा वाला दिखाया था उसमें भी रूट्स आ चुके हैं। तो ऐसे ही जो मैंने अभी पप्स निकाल के रखे हैं वहाँ पे भी इस तरह से रूट्स एक महीने में डेवलप हो जाएंगे। अगर आपने इस तरह से पप लगाए हैं और आपको थोड़ा सा अगर बाहर का एनवायरनमेंट ज़्यादा ड्राई रह, रह रहा हो आपके यहाँ पे, तो आप इस तरह की एक पॉलीथीन ले, आपके घर में होगी, और पानी डालने के बाद उन पप्स में अब पानी ना डालें, आप पहले ही गमले में पानी डाल के रखें, उसको काफ़ी गीला रखें और उसके बाद पप्स अटैच करें। आपको बहुत ज़्यादा दबाने नहीं है। और उसके बाद जो पॉलीथीन है वो इस तरह से लपेट दे। बस इतना रहने के बाद आप इसको इस तरह इस ऐसे जगह रखें जहां इसके नीचे आपको पानी मिलेगा, या, या आपके पास इस तरह की प्लेट होगी तो वो रख सकते हैं। आपके पास इस तरह से एक प्लास्टिक की रखने के लिए कोई प्लेट होगी वो रखती है, तो टूटी हुई है, आपके पास अच्छी होगी शायद से। और आप इस तरह के प्लेट में ही इसे रखें। और यहाँ पे आप पानी डाल सकते हैं। अब अगर आपको पानी डालना है, हमेशा इस ऐसे बॉटम टाइप में ही आपको इसमें पानी डालना है। आप ज़्यादा इसके ऊपर पानी नहीं डालेंगे, इस बात का ध्यान रखेंगे आप। आप देख सकते हैं कि मेरे पास अभी 20 पप्स मतलब 20 इंडिपेंडेंट cactus हो चुकी है। तो ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। Thank you so much for watching my video.